नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। केसर के तिलक का महत्व एवं लाभ। हिंदू संस्कृति में तिलक का बहुत महत्व माना जाता है। कोई धार्मिक कार्य या पूजा पाठ में सबसे पहले सबको तिलक लगाया जाता है। यही नहीं, जब हम किसी धार्मिक स्थल पर जाते हैं तब भी सर्वप्रथम हमें तिलक लगाया जाता है। दरअसल हिंदू संस्कृति एवं शास्त्रों में तिलक को मंगल और शुभता का प्रतीक माना जाता है। इसीलिए जब भी कोई व्यक्ति शुभ काम के लिए जाता है तो इसके म, उसके मस्तक पर तिलक लगाकर उसे विदा किया जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि तिलक आपकी कई मनोकामनाएँ पूरी कर सकता है? शास्त्रों में तिलक के संबंध में विस्तार से बताया गया है। अलग अलग पदार्थों के तिलक करने से अलग अलग कामनाओं की पूर्ति होती है। चंदन, अष्टगंध, कुमकुम, केसर आदि अनेक पदार्थ हैं जिनके तिलक करने से कार्य सिद्ध किए जा सकते हैं। यहाँ तक कि ग्रहों के दुष्प्रभाव भी विशेष प्रकार के तिलक से दूर किए जा सकते हैं। तिलक का मुख्य स्थान मस्तक पर दोनों भौहों के बीच में होता है, क्योंकि इस स्थान पर सात चक्रों में से एक आज्ञा चक्र होता है। शास्त्रों के अनुसार प्रतिदिन तिलक लगाने से यह चक्र जागृत हो जाता है और व्यक्ति को ज्ञान और समय से परे देखने की शक्ति, आकर्षण, प्रभाव और ऊर्जा प्रदान करता है। इस स्थान पर अलग अलग पदार्थों के तिलक लगाने का अलग अलग महत्व है। इनमें सबसे अधिक चमत्कारी और तेज प्रभाव दिखाने वाला पदार्थ है केसर। केसर का तिलक करने से कई मनोकामनाओं की पूर्ति की जा सकती है। दाम्पत्य में कलह खत्म करने के लिए जिन लोगों का दाम्पत्य जीवन कलहपूर्ण हो, उन्हें केसर मिश्रित दूध से शिवजी का अभिषेक करना चाहिए। साथ ही अपने मस्तक, गले और नाभि पर केसर का तिलक करें। यदि लगातार तीन महीने तक यह प्रयोग किया जाए तो दाम्पत्य जीवन प्रेम से भर जाता है। मांगलिक दोष दूर करने के लिए जिस व्यक्ति की कुंडली में मांगलिक दोष होता है, उस ऐसे व्यक्ति को दोष दूर करने के लिए हनुमान जी को लाल चंदन और केसर मिश्रित तिलक लगाना चाहिए। इससे काफ़ी लाभ होता है। सफलता और आरोग्य प्राप्त करने के लिए जो व्यक्ति अपने जीवन में सफलता, आकर्षक व्यक्तित्व, सौंदर्य, धन, संपदा, आयु, आरोग्य प्राप्त करना चाहता है, उसे प्रतिदिन अपने माथे पर केसर का तिलक करना चाहिए। केसर का तिलक शिवजी, विष्णु जी, गणेश और लक्ष्मी जी को प्रसन्न करता है। शिवजी से साहस, शांति, लंबी आयु और आरोग्यता मिलती है। गणेश जी से ज्ञान, लक्ष्मी जी से धन, वैभव, आकर्षण और विष्णु जी से भौतिक पदार्थों की प्राप्ति होती है।
आकर्षण प्रभाव पाने के लिए केसर में ज़बरदस्त आकर्षण प्रभाव होता है। प्रतिदिन केसर का तिलक लगाने से व्यक्ति में आकर्षण प्रभाव पैदा होता है और प्रत्येक व्यक्ति को सम्मोहित करने की शक्ति प्राप्त कर लेता है। केसर से होने वाले अन्य लाभ, जिन स्त्रियों को शुक्र से संबंधित समस्या है, जैसे कि पति से अनबन, परिवार में लड़ाई झगड़े, मानहानि की कमी हो, वे किसी महिला या कन्या को मेकअप किट में केसर दान कर सकती है। घर में आर्थिक तंगी बनी रहती है, पैसे की बचत नहीं होती है तो नवरात्रि या फिर किसी शुभ दिन सात सफ़ेद कौड़ियों को केसर से रंगकर उसे लाल कपड़े में बांधे और श्री सूक्त के सात बार पाठ करें। अब इस पोटली को अपनी तिजोरी में रखें, जल्द ही धन आगमन होने लगता है। अपने व्यापार या कामकाज से जुड़े दस्तावेज जैसे कि बही खाते, तिजोरी आदि जगह केसर की स्याही का छिड़काव करने से व्यापार खूब फलता फूलता है। माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए एक सफ़ेद कपड़े को केसर की स्याही से रंगे। अब इस कपड़े को अपनी तिजोरी या दुकान आदि के गले में बिछाए, पैसा इसी पर, इसी कपड़े पर रखें। यह स्थान पवित्र बना रहे, इसका खा, खास ध्यान रखें। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है और पैसे की आवक अच्छी होती है। चतुर्दशी और अमावस्या के दिन घर के दक्षिण पश्चिम दिशा यानी कि नैऋत्य कोण में केसर की धूप देने से पितर प्रसन्न होते हैं और इससे पितृदोष शांत होता है। व्यक्ति के जीवन में तरक्की होने लगती है।
हमको जो ऐसा कीजिए।
इसके अलावा आप किसी भी देवी देवता को जब तिलक लगाए तो उस तिलक में या चंदन या रोली या सिंदूर, जब भी आप किसी देवी देवता को तिलक लगाए तो उस चंदन, रोली या फिर सिंदूर में आप केसर की पत्ती डाल दें और उसी से भगवान का तिलक करें। उससे आपको भौतिक और आध्यात्मिक लाभ दोनों ही प्राप्त होंगे। तो दोस्तों, इसी प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद।